हलो दोस्तों गुड मॉर्णिंग स्वागत एक बार फिर से आप सुभी का एंजेटे एजुकेशन में दोस्तों आज है 30 मार्च आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 30 मार्च 2023 के पूरी वीडियो आपको ध्यान से देखनी है पूरी वीडियो डिटेल में आपको समझाए गई है वर्ड मैप के भी जरी है जहां पर भी आउसकता लगी हुई है तो इंट तक आप ज़रू देखिएगा चले कल का कुईकली रिविजन करते हैं पहले उसके बाद आज की परिभान मंत्री नितन गड़करी जी ने घोशना की है कि भारत का जो हाइवे इंफरस्ट्रिक्टर है यह अमेरिका की बराबरी कर लेगा दोजार चॉविस के एंड तक और उत्राखंड में चार मीटर के ब्यास वाली लेक्विड मिरर टेलिस्कोप का अनावरण किया गया है उनको चुनाओ आइकन के रूप में चुना है पाकिस्तानिय मूल के हमजा यूसुप को स्कॉट लैंड में अगला प्रधान मंत्री या कायं की फर्स्ट लीडर चुना गया है और चीन ने अभी 22 देशों में बेल्ट एंड रोड इनिसियेटिव के तहत 240 बिलियन डॉलर खर्च किये हैं ऐसे रिपोर्ट सामने निकल करके आई है भारत और आफ्रीकी देशों के बीच में सेना प्रमुखों का पहला संयूंग सम्मेलन हुआ जिसके तहत आफे इंडेक्स नाम का एक भ्यास भी हुआ ये पुडे महराष्ट में सम्मेलन हुआ है 28 मार्च को EPFO ने 8.15% कर दिया है कर्मचारी भविस नित पर ब्याजदर 0.05% की बड़ोतरी की गई है यादायात के लिए रोपवे सेवा सुरू करने वाला भारत का पहला सहर बन गया है वारानसी और गेटवे आफ इंडिया से एलेफंटा गुफा तक तैयर करके पार करने वाले पहल से ता रह चुके हैं ब्रिक्स न्यू डवलेप्मेंट बैंक का नया ध्यक्ष डिल्मा रुसेव को बनाया गया है जो कि ब्राजील की पूर्वर राष्टपती भी रह चुके हैं दो बार की ये टॉप 10 करेंट अफेर के कुशन्स थे कल की वीडियो से जिनका आपने किया र करते चलो और आज का भी पढ़ते चलो और अगर आपका करेंट अफेर मेरी आवाज में दो दो बार रिकॉल हो जाया करेगा ऐसे ही तो आप बहुत ही बहत्रीन तरीके से चीजों को लंबे समय तक याद रख पाएंगे चलिए तो पहला कुशन देखते हैं नासा 2023 से मंगल किया जा रहा है मंगल ग्रह पर जीवन की पॉस्विल्टी खोजेंगे ये लोग और जैसे कि एल मस्क ने पहले ही एनाउंस कर दिया है कि मंगल ग्रह पर वो वसाएंगे लोगों को तो वहाँ पर कॉलोनी बनाएंगे तो पहले तो ये लोग नासा वगेरा सब जा जाकर कि धिरदे सेटेलाइट छोड़ करके वहाँ पर देखेंगे जीवन की संभावनाय तलासेंगे क्या कुछ दिक्कते हैं या फिर क्या कुछ वहाँ पर निवास के लिए पॉस्विल्टी जह उसको खोजा जाएगा इसकी तहत नासा ने कहा है कि तीन एनलोग मिसन वो लांच कर है अलाओ नाता सेटेलांट इंसाइडर लेंडर परस्वेरंस रल्वर मिशन यह सब को भी देखेंगे आप्को याद हो का परसेवरेंस नम का एक मिसन किया था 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 नासा ने Perseverance Rover Mission, ठीक है, जब मैंने आपको बताया था कि Hope नाम का Mission किया था, UAE ने और वहीं चाइना ने एक Mission launch किया था, तियानवेन फर्स्ट नाम से था, तियानवेन फर्स्ट नाम से था, चाइना वाला और Perseverance जो था, ये नासा का था, किलियर है, तो नासा के बारे में बेसिक अगर Information की बात करें, तो अमेरिका की Space Agency है, National Aeronautics and Space Administration इसका फुलफाम होता है, 1908 में अस्तापना हुई थी, Bill Nelson इसके अध्यक्ष है, Washington DC में इसका Headquarter है, आगे, अच्छा, रिवीजन की अगर बात कर लें, थोड़ा सा इसके बारे में भी बात कर लेते हैं, रिवीजन अभी हम लोगों ने देखा था, कि नासा का ही एक प्रोग्राम है, जिसके तहट जो पारकर सोलर प्रोब लांच किया गया था, उसी का एक यूनिट है, उसने सूर्य पर कोरोनल छिद्रों की खोच किये, कोरोनल होल की खोच किये, जोकि 30 गुना बड़ा है प्रतवी से, इसके अलामा मैंने आपको नासा से से बताया था कि नासा और इसरो मिलकर के निसार नाम की सेटेलाइट लांच करने जा रहे है, निसार जो सेटेलाइट है, नासा और इसरो का सेंथेटिक एपर्चर रडार है, अगला हाली में किस NGO को चिल्डरन्स चैंपियन अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया, तो अभी हाल इसरो में तपोवन नाम का एक NGO है, एक एक ऐसा और्गनेजेशन जिसमें गौर्रमेंट का सपोर्ट नहीं होता है, वो इंडिविज्वल या किसी कंपनी या किसी और्गनेजेशन की द्वारा वो चलाया जाता रहता है, और वो पब्लिक विलफेर के लिए, यानि सामाजिक कल्यान के लिए होता है, तो यहाँ पर ऐसा ही एक NGO है, तपोवन जो की असम में पढ़ता है, असम का एक NGO है, और चिल्डरन्स चेंपियन अवार्ड इसे दिया गया है, यहाँ पर आप आठकल दिख पाओगे, असम NGO विंस चिल्डरन्स चेंपियन अवार्ड 2023, तो 2005 में यह बच्चे होते हैं, उनके समर्थन पर यह केंदरित होता है, फोकस होता है, हाली में संगहाई सहयोग संगठन का समवाद साज़ेदार कौन मना, तो SEO, संगहाई कोपरेशन और्गनाजेशन का अभी हाली में दोस्तों, डायलाग पार्टनर बना है, सौधी अरेबिया, सौध सौधी अरब चाता है कि ये भी इसमें सामिल हो जाए, लेकिन अभी आप जानते हो, इसमें इरान अभी रिसेंटली सामिल हुआ है, और इरान और सौधी अरेबिया की तो बिल्कुल बंती नहीं है, CS उन्नी वाला विबाद है, ठीक है, तो फिलहाल देखो, लगा तो है सौ को हम लोग जानते हैं, अभी क्या हुआ है, कि रियाद को या कहें कि सौधी अरब की जो राजानी है, उसको संघाई कोपरेशन और डायलाग पार्टनर के रूप में एड किया गया है, और ऐसा इसली एड किया जा रहा है, क्योंकि इसके चाइना से संबंद जो है, वो काफ पिलाल संघाई सहयोग संगठन की बात करें, तो ये एक और चेत्रिय सहयोग संगठन है, कहा पर खास करके एजिया में, बहुत सारे देश इसमें महातोपोर्य हैं, जो इसमें सामिल हैं, 9 देश टूटल हैं और इस बार कि समिट भी भारत hier आज़ुद करेगा इसकी अध् इसका हेड़कोटर है आप लोग इंतिजार कर रहे हो ट्रिक का ये नोव देश आपको कैसे याद करना है देखो मैंने आपको एक कविता बना करके दी थी कविता क्या मतलब एक लाइन थी वही आपको बोलना है क्या बोलना है भारत की रूची भारत की रूची और पाकिस्ता में पकिस्तान का इराणी ताउ इसी से आप 9 Schmidt के 9 निकाल सकते हो कैसे थोड़ा सा pen का color में चेंज करके आपको बताता हूं जिससे आपहराम से कर पाउगे चलो भारत की रूची में एक तो मिल गया भारत दूसरा की से मिल गया किर्गिस्तान रूँ से रूइस ची से चीन, पाकिस्तान से पाकिस्तान, और का से कजाकिस्तान, ध्यान रखिएगा, एक है किर्गिस्तान और एक है कजाकिस्तान, ठीक है, तो की और का दोनों ही है, इसके लावा इरानी, ये सात्वा हो गया, और इरानी मतलब इरान, अभी रिसेंटली एड हुआ है, और यास्ट वाला भी ठीक है नme बढते हैं अचहा उयसे अगर इस बार के सम्हित की अगर बात करते हैं तो समित Z Complete कि भारत में जबानि कर रहा और भारत किसफी में जबानी वड़े कि old सब्सक्राइन है और भारत किसकी में ग evil किया होखी कि इस भारत इसबार गिalth to गोवाला है उसकी भी मेजबानी करेगा फिला गोवाला राष्ट्रीय खेल होते हैं रृष्ट्रीय खेल पिछली बार अभी गुज्राथ में हुआ और इस बार वाला देखो, ये जो खाडियां हैं, जिसे फारस की खाडि कहते हैं, गल्फ आप उमान हुआ, उमान की खाड़ी जिसे कहते हैं, ये सभी खाड़ी हैं, खाड़ी हैं यहाँपर, तो खाड़ी के आसपास की जो देश हैं, इन्हें खाड़ी देश कहते हैं, तो इसमें कौन-कौन से देश है, महात्पूर्ण रुपसे देखो, दूर से देखो गर आप ये बड़ा देश इरान है, सौधी अरेब्या है, कुएत है, युनाइटेड अरब अमिरात है, कतर है, बारीन है ठीक है, उमान है, यमन है ये सब ही देश है, तो सौधी अरेब्या यह जो दिख रहा है ना बड़ा सा देश या कहें कि इन में से सबसे बड़ा यही है यही दोना इरान और सौधी अरेबिया है तो सौधी अरेबिया यह रहा रियाद इसकी राजधानी है रियाल इसकी मुद्रा होती है और मजलिस अलसूरा इसकी संसत का नाम होता है और मुहम्मद बिन सल्मान यहां के क्राउन पिरिंस है अगला खुशन 1930 मार्च को कहाँ पर लोगतंद्र सिखर सम्मेलन 2023 आयोजुद किया गया तो दोस्तो यह आयोजुद हुआ अमेरिका में पाकिस्तान नहीं चाहता है कि इसके रिस्ते चाइना से खराब हो तो चाइना के डिप्लोमेटिक क्लैस को देखते हुए यह युनाइटेड इस्टेट्स बेस इस समिट में हिस्सा लेने से मना कर दिया समिट फॉर डेमोक्रेसी इंविटेशन को यह रिजर्ट कर दिया पाकिस्तान ठीक है वासिंगर डीसी अमेरिका में आयजुद हुआ इसके अलावा अगर बात करें अगर सहमेजबानी किसने किसने की थी तो कोस्टा रिकार नीदर लेंड साउथ कोरिया और जॉंबिया की स लेकिन एक और अभी जारी की गई थी जो कि जॉर्ज स्वरोस के द्वारा पंडेट जो एक कंपनी थी उसके द्वारा जारी की गई थी नाम नहीं आधा रहा है इसमें भारत को 170 अस्थान पर रखा गया था बहराल वो उतना ज्यादा इंपॉर्टंट है नहीं रैंकिंग लिए यू वाला ही ज्यादा पूछा जाता है जिसमें नौर्वे टॉप पर है नौर्वे टॉप पर है इसमें ठीक है ना हाली में वर्ड गोल्फ चैंपियंशिप मैच प्ले का खिताब किस ने जीता इसको जीत लिया है दोस्तों सैम बर्स ने सैम बर्स ने अभी वर्ड गोल्फ चैंपियंशिप का अवॉड मतलब खिताव जीत लिया है अवार्ड नहीं कहेंगे से यह टूनामेंट का और इसको इन्होंने जीत लिया है इन्होंने किसको हरा करके जीता है केमरन यंग को वो गोल्फ के संबन्दित यह टूनामेंट होता है प्रते एक आप्सिस बैंक ने अभी माइक्रो पे लांच किया है यह एक प्रकार का पी ओएस सिस्टम है पी ओएस बोले तो पॉइंट आप सेल जैसे आप जाते हो किसी स्वापिंग मॉल में तो समान खरिदते हो उसके बाद उसको समान पकड़ाते हो तो वह एक डिवाइस आपके सामने करते हो वह क्या होता है वही है पी ओएस डिवाइस ठीक है पॉइंट आप सेल डिवाइस इसके तुरू आप कोई क्ली पेमेंट कर पाते हो ऐसे ही माइक्रो पे सिस्टम इन्होंने लांच किया है पिन ओन मोबाइल टेकनोलोजी पर बेस्ट है यह डिजिटल पेमेंट को ए अलग है मेरा अच्छा है करके प्रजेंट करता है तो वैसे इनका भी है इसके लिए यह इन्होंने एजिट एप और माई पिन पैड के साथ सहयोग किया हुआ है इसके साथ साहधार करके इसे लांच किया है एक्सिस बैंक के अगर बात करें तो इसके अस्थापना 1993 में इसका ब्यापार था इंडिया इसका एक्सिस बैंक ने तो ये भी आप याद रखेंगे पूछा जा सकता है अगला हाली में NDTV का गयर कारेकारी अध्यक्ष किसे न्यूप किया गया तो ये न्यूप किया गया है UK सिनहा ये बहुत बड़ा नाम है सेवी के ये पूर्व अध्यक्ष रह चुके हैं सेवी तो आप जानते ही हो ना Securities and Exchange Board of India तो इसके पूर्व अध्यक्ष रह चुके हैं और इनको अभी हाली में NDTV का Non-Executive Chairman न्यूप किया गया है यहां परा पार्टिकल देख पाओगे NDTV पॉइंट्स फार्मर से भी Chairman UK सिनहा अज नौन एक्ष रह मैं अच्छा ये कब से कब तक Chairman है अगर आप से पूछा जाए SBI के कब से कब तक अध्यक्ष रहे तो आप बता अध्यक्ष है तो याद रखेगा और NDTV अब जानते हो आपकी अडानी गुरूप के अंतरगत आ चुका है NDTV ने साथी साथ वेलस्पन इंडिया की मुखे कारेकारी अधिकारी यानि Chief Executive Officer CEO दिपाली गुएनका को इनको भी एक Independent Director के उपर नियूप किया है यह सा किया जाता है इसमें यह कोई नई बात नहीं है बहुत सारी कमपनिया ऐसा करती है कि वो पूर्व जैसे की कोई बड़ी ऐसे संस्था हो उसके डारेक्टर रह चुके हो रेटायर्ड ओफिसर रह चुके हो उनको अपने Board Member में सामिल करती है ऐसा क्यों करती है जिसे पारदर्सिता बनी रह है साथी साथ कोई घपला ना कर सके जो सीर साथिकारी है वो कोई हेर फिर ना कर सके और साथी साथ RBI के सामने अपने आपको साप सुथरा भी दिखा सकेंगे कि हां हम तो इनको आइड किये हैं अपने Board Member में तो देखो हम कितने अच्छे हैं ठीक है फिलहाल आप भी अच्छ जय माता दी आपको मिलेगा 50% का डिसकाउंट हमारी इबुक्स पर चाहे आप राफेल के स्टाइटिक जी के लो चाहे ब्रहमोस लो चाहे करेंट फेर लो यहां पर देखोर मिसाइलों के नाम वगएरा क्यों रखी जाते हैं क्योंकि इससे ग्या होता है कि थोड़ा सा आप आपको करेंट फेर में थोड़ा सिमिलर्टी महसूस होती है थोड़ा सा रिलेट कर परते हो और चीजे तो आपको डीटेल में तो यहां पर कॉंटेंट मिलेगा ही बहुत अच्छा है वाकई एक बार आप ज़रूर ले करके देखिए हाली में कि इस देश ने घातक मारबर्ग वायरेस बिमारी के प्रकोप की गोशना किये तो दोस्तों तंजानिया ने एक अभी अनॉंसमेंट किया है इन्होंने कहा है कि हमारा देश जो है घातक मारबर्ग वायरेस से पीडित हो चुका है इसका आउटब्रेक यहां पर सामन और यह काफी घातक विमारी मानि जाती है क्योंकि इसकी मृतियोदर 24 से लेकर 88 पर्चत तक थे यानि अगर सो वीक्तियों में यह वायरेस होता है तो चैंस हो T天अटी है चरोaster ले बहुत जादा कहें कि दो परसंट तक गया था मिरतुदर यहां पर 24 परसंट तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कितनी घातक में वारी है ठीक है कि मतलब केणिया के नीचे आपको दिख जाएगा यह देश तंजानिया तंजानिया की राजधानी होती है डडोमा ये है इसकी capital डडोमा बिलकुल बीच में है और तंजानिया के जो प्राइम मिनिस्टर है वर्तमान समय में ये है कासिम मजालीवा कौन है कासिम मजालीवा यहां की currency हो उन्होंने एक मंगोलियाई लड़के जो की आठ साल की उम्रका है मात्र आठ साल की वर्स की यह लड़का है इसको वहाँ पर तीसरा सर्वोच पद दे दिया गया है तिब्वतिय बहुत धर्म में यहां पर आप आर्टिकल दे पाओगे दलाई लामा रिकोगनाईज मंगोलिय जो है अमेरिका में पैदा हुआ लेकिन यह है मंगोलियाई मूल का और इसे तीसरा सर्वोच रैंक दिया गया है जिसे दसवाँ खालका जेट्स धंपा रिन पोचे कहा जाता है दूसरे वक्ति कौन है दूसरे सबसे सीर्स पद पर कौन है पंचेन लामा इनका भी नामा ठीक है तीसरे तो ये तीन पत्द हैं टिबत में तिबत ये 노वर्स भी मैंने आपको बताया है लोसर मोद्सो जो है ये तिबत ये नोवर्स होता है ठीक है लदधाक वगरा में celebrate करते हैं धलाइला लामा कोई नाम नहीं है ये भी ध्यान रखना ये पोष्ट है ये तीनों मे में ही चाइना ने कबजा कर लिया था और उसके बाद से तिब्बत जैसा देश है नहीं वर्ड मैप में ओफिसली ठीक है हाला कि हम लोग मानते हैं तिब्बत को कि तिब्बत वापर होना चाहिए था ठीक है अगला आली में टेकसास युनिवस्टी ने किसको लाइफ टाइम अवार्ड प्रदान किया तो टेकसास युनिवस्टी के द्वारा अभी हाले में नवीन जिंदल जी को लाइफ टाइम अचिमन्ट अवार्ड से सम्मानित किया गया है नवीन जिंदल जो है ये जिंदल गुरुप के चेयर परसन है अध्यक्ष है जिंदल इस्टील एन रहे हैं उनको सबसे पहले लाइफ टाइम अचिमन्ट अवार्ड से समानित की थी उसके बाद दूसरे वक्ति हैं ये नवीन जिंदल ठीक है ये वैसे टेकसास युनिवस्टी में पढ़ भी चुके हैं वहाँ पर चलिए तो यह तो थे हमारे आज की दिन के टॉप 10 करेंट अगर आपको कुछ भी अच्छा लगा है तो एक लाइक जरू कर देना और एक प्यारा सा कमेंट कर देना चैनल पर अगर नहीं आए हो एसी वीडियो जुरू जाना चाते हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरू करो कल मैंने आप से कुशन पूछा था अरावली परवत सिखर क सबसे उंचा सिखर कौन सा है तो आप बताएं बताएं थे गुरू सिखर बहुत सारी लोगोंने अंसर किया था डीटेल में अंसर किया था आप सब लोग कुशिच करने का और इंज कैप पूछा गया था तो मेगलेनी ने औरेंज जिता हैली मैथ्वे ने परपल के जीता थ थी इसके लावा राम गंगा निशनल पार्क का नया नाम है दोनों कुशन अच्छे हैं दोनों कुशन के बारे मैं आपको जो भी पता होगा डिटेल में ज़रो अंसर करना हमारी PDF अगरा सब आपको यहीं पर आपको सारी कुछ चीजें मिलेंगी बहुत बहुत धन्यवाद यहां तक वीडियो देखने के लिए मिलेंगे अगली वीडियो में तक वीडियो नमस्कार जहन वंदे मात्रा